ऑम स्रिय गणूरी शानमा दोस्तों ऑम गणपती समधानी यूटूब चैनल में अपका हारदिक स्वागत है दोस्तो हम आज बात कने वाराज िके करकर आसी फल्के बारे में आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और विशाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर बरिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्तिकी महत्मून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तों वीडियो आगे सुनू का डिशन पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें इसलिए दोस्तों महत्पून कारियों में सफलता मिलने की पूरी संभावना बन रही है अपनी ओर से कोई लापरवाही ना बरते म्यूजिक के छेतर से जुड़े लोगों को अच्छा आउसर मिलेगा और साथ ही टेली कम्यूनिकेशन से जुड़े लोगों के लिए भी आज लाब का दिन है साथ ही कुजरा व्यापारियों को अच्छा मुनाफ़ा होगा बस गिराकों का ध्यान रखें और साथ ही अच्छे भिकरी के लिए कोई स्कीम या ओफर भी दे सकते हैं पीट दर्द के पिती सचेत रहें, हड्डियों में कोई दर्द हो तो तुरेंट डॉक्टर की सला अवस्चे लें परिवार के कारियों में सहीयोग करें और माता पिता का सिर्वाद लें यह आपके लिए पोजिटिव रहेगा यह समय पिछली कुछ कम्यों से सीख लेकर आगे बढ़ने का है और आप इस परकारिये भी कर रहे हैं इस तरह की कोशिसों से लोगों के साथ संबंदों में आस्चेरे जनक सुधार आएगा आप मजबूति के साथ एक नई सुरुवाद करेंगे दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी नेगेटिव बातों के बारे में आज आप वियर्त की भारी गतीवदियों में अपना समय नश्ट ने करें साथ ही घर के बुजुरों की अवेलना भी ना करें उनका सहयोग और आसिरवाद आपका मार्ग दर्सन करेगा और साथ ही दोस्तों स्वारति मित्रों और लोगों से दूरी बनाए रखें उनकी गलत सला आपको अपने लक्षे से बढ़का सकती है जिसकी वजह से मन में मायूसी उत्पन होगी दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके विफशाय के बारे में इस समय विफशाय को बढ़ाने के लिए पार्टनर्सिप लाबदायक साबित होगी और कारिया का दाइरा भी बढ़ेगा साथ ही आर्टिकी सिती में भी सुदार आएगा और नोकरी में इस्तान अंतरन की संभावना बन रही है साथ ही साथ प्रतिष्टित लोगों से मुलाकात आपके विफशाय को तुरंत गति प्रदान करेगी इसलिए अपने कारियों के प्रती इमानदारी से समर्पित रहे दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ के बारे में वेवाईग जीवन सुक में रहेगा और प्रेम सम्मंदों में निकाराएगा इससे आप दोस्तों में नजदी के अब बढ़ जाएंगी और साथ ही मनुर्दन सम्मंदिक कारियों में भी समय व्यतित होगा इससे दान पते जीवन में मदूरता बनी रहेगी प्रेम संबंदों के लिए बहतर समय रहेगा की गई कोशिसों में सफलता प्राप्त होगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके स्वास्त के बारे में दोस्तो आपको कई बार आगहा किया गया है स्वास्त से संबंदित कोई पुरानी समस्या उत्पन हो सकती है इसे आप गंबीरता से लें और तुरंट इलाज कराएं इसके लिए मेडिटेशन और योगा पर अधिक ध्यान दें जिससे समस्य तुरंट समाप्त हो जाए और आप अधिक स्वस्त्रे हैं